दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं बिल्कुल मज़ेदार और स्वाद से भरपूर veg briyani, जो कि होटल और रेस्टोरेंट में बनाई जाती है। सेम उसी तरह से हम आपको घर पे बनाना सिखाएंगे। रेसिपी को जानने के लिए बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को पूरा देखें, तभी आपको रेसिपी समझ में आएगी और बिल्कुल होटल वाला हैदराबाद veg briyani बना पाएंगे। तो दोस्तों, बिना देरी किए चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए होगा लगभग 400-500 ग्राम आपके कितने लोगों के लिए उस हिसाब से राइस। हमने इसमें इंडिया गेट बासमती राइस का इस्तेमाल किया है। राइस को हल्के हाथों से तीन पानी धोना है। तीन बार धोएंगे तो ये अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। इसका पानी देखिए कितना साफ़ हो चुका है। इसको बिल्कुल भी ज़ोर से नहीं धोना है, नहीं तो ये राइस टूट जाएंगे। तीस मिनट तक इसको भिगो करके रखना है। तो साथ ही हम ले लेंगे कुछ वेजिटेबल। हमने फ्रोज़न पीस लिए हैं, ग्रीन पीस। और सबसे मेन इसका ये है प्याज, ब्राउन अनियन फ्राई करना है। चार से पाँच दाने ले लें, अच्छे से स्लाइस में कट करें। उसके बाद ले लें हरी मिर्च, अदरक और खूब सारा लहसुन। आप चाहे तो लहसुन अदरक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। एक मीडियम साइज़ का गाजर को काटें। गोभी गोभी की जगह आप पनीर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ढेर सारा मिंट और कोरिएंडर लीफ यानी हरा धनिया पत्ता। एक कढ़ाई को ले लें, इसमें आपने दो बड़े कप तेल डालना है। आप जितना ज़्यादा तेल डालेंगे उतना ही आपका प्याज जल्दी फ्राई हो जाएगा। आपने अच्छे से तेल लेना है, तेल बिल्कुल भी ज़्यादा यूज़ नहीं होगा। जितने अच्छे से डालेंगे आप उतना आपका तेल बाद में सेपरेट हो जाता है, तेल बिल्कुल भी यूज़ नहीं होता है। बट इसको फ्राई करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत पड़ती है, तभी प्याज अच्छे से फ्राई हो पाते हैं। आपने प्याज फ्राई करने के लिए तेल बहुत अच्छे से गर्म करके रखना है। हमने इसको देखिए इस कलर आने तक फ्राई करना है, बिल्कुल गोल्डन कलर, और इतने में ही निकालना है। अगर ज़्यादा फ्राई करेंगे तो ये रखे रखे काला हो जाता है। अब बिल्कुल सही टाइम है इसको निकालने का। एक छन्नी की मदद से इसको निकाल के प्लेट में रख लें, बिल्कुल करंची हो जाएगा। देखिए अब ले लेंगे हम पुदीना और हरा धनिया कटा हुआ एक बर्तन में, इतना हमें चाहिए मैरिनेशन के लिए। और इसके ऊपर से डालेंगे हम गोभी। गोभी अच्छे से धो लें, बारिश के दिन है तो इसमें ज़्यादातर कीड़े रहने क्या रहता है। आप इसको अच्छे से गर्म पानी में नमक डाल के धो लें, साथ में हरी मिर्च और अदरक डाल दें, साथ ही गाजर जो बारीक में काटा है। सबसे मेन चीज़ इसमें एक ये रहता है कि सब्जियों को बहुत अच्छे से काटना है, उसी से एक अच्छा टेक्सचर आता है खाने में। साथ में मटर और बिरयानी मसाला डाल दें। एक बड़ा चम्मच बिरयानी मसाला लिया है हमने, इसको ज़रूर डालें। साथ में एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर एक बड़ा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर और इसके ऊपर से डालेंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार, हमने एक चम्मच डाला है और ऊपर से गरम मसाला एक चम्मच। मसालों का मिश्रण बहुत अच्छे से करना है, तभी बिरयानी में अच्छा टेस्ट आएगा। हम टमाटर नहीं डाल रहे हैं दोस्तों, तो हमने खूब सारा दही लिया है, लगभग 300 ग्राम दही का इस्तेमाल करने वाले हैं हम इसमें। ऊपर से डालिए देखिए बिल्कुल क्रश करके ब्राउन अनियन जो हमने फ्राई करके रखा था, देखिए कितने अच्छे से टूट रहा है। ब्राउन अनियन को तेल से निकालने के बाद किसी नैपकिन पेपर के ऊपर फैला के रख देंगे तो तेल बहुत अच्छे से सॉक कर लेता है और तेल बिल्कुल नहीं रहता। अब अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे सभी मसालों के साथ। मिक्स हो गया है, ऊपर से थोड़ा सा प्याज छिड़क देते हैं। अब हम इसको हरी मिर्च सॉरी हरा धनिया और मिंट डाल करके 30 मिनट के लिए इसको भी रख देंगे जब तक हमारे चावल भीगेंगे। तो दोस्तों हमने चावल बॉईल करने के लिए पानी को उबाल लिया है अच्छे से। इसमें सभी प्रकार के आप खड़े मसाले डाल दें और आप चाहे तो 3-4 मिनट इसको डाल के उबालें और चाहे तो छन्नी के मदद से इन सबको निकाल के साइड कर सकते हैं, क्योंकि इनका फ्लेवर ऑलरेडी इसमें आ चुका है। अदरवाइज़ आप इसको इसी में रहने दे सकते हैं, अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए इसको हमने 6 से 7 मिनट तक उबालना है और देखिए चावल कितना अच्छे से ग्रोथ में उबल चुका है, बहुत अच्छा। अब हम इसको एक छन्नी के मदद से पानी से निकाल लेंगे। पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। हमने इसको सिक्सटी टू सत्तर seventy percent sorry sixty to seventy percent boil करना है। अब ले लेंगे एक बड़ा सा कढ़ाई। कढ़ाई में लेंगे हम 4 से 5 चम्मच घी। घी या बटर का इस्तेमाल करें, बिरयानी बन रही है तो दोस्तों घी और बटर का ही इस्तेमाल करें, तभी इसमें टेस्ट आता है। साथ में इसमें जो भी आपके पास खड़े मसाले हैं, तेज़ पत्ता, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च, लौंग, चक्री फूल, वो सभी डाल दें, इसमें अच्छा टेस्ट आता है। ये सभी मसाले डाल करके थोड़ी देर आप चटकने दें। तेल गर्म होने के बाद हमने अभी गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर दिया है। वो क्यों, मैं आपको आगे बताता हूँ। बिल्कुल ठंडे तेल में डालना है। देखिए सब्जी को, ये थोड़ा गर्म ही रह गया है, फिर भी आप जितना हो सके ठंडे पे डालना है, नहीं तो दही फट जाता है। अच्छे से डाल दिया है। गैस का फ्लेम अब ऑन कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने इसको 3 से 4 मिनट तक खुले में पकाना है, जिससे सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी और इसका जो ग्रेवी जैसा बना हुआ है ये थोड़ा ड्राई हो जाएगा। 4 मिनट बाद हम इसको 50-50 सेपरेट कर लेंगे। गैस का फ्लेम कम करें। अब दोस्तों इसके ऊपर हम डालने वाले हैं धनिया पत्ता और पुदीना, अदरक, थोड़ा सा ब्राउन अनियन भी डाल दें। एक लेयर राइस का डालना है हमने इसके ऊपर, जो हमने बॉईल करके रखे हैं। अच्छे से फैला लें चारों ओर।
अब हम इसके ऊपर डालेंगे सब्जी, जो हमने 50% सब्जी अलग करके रखी है उसको डालेंगे। तभी इसमें अच्छी लेयर बाय लेयर बिरयानी बहुत अच्छी रहेगी और टेस्ट भी सभी में एक समान आएगा। उसके ऊपर से हरा धनिया और पुदीना डालें, ये ज़रूर डालना है दोस्तों, इसका फ्लेवर कुछ नेक्स्ट लेवल तक लेके जाएगा इसका टेस्ट को। ब्राउन अनियन को डालें। इसके ऊपर आपने केसर का दूध डालना है। केसर को हमने भिगा करके रखा था। आप चाहे तो इसमें फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर केसर नहीं होगा तो। केसर डाला तो उसका एक फ्लेवर आता है, फूड कलर का सिर्फ कलर आएगा, फ्लेवर नहीं रहता है। सेम उसी तरह हमने फिर से एक लेयर ऊपर डालना है राइस का। दोस्तों एक चीज़ और, आपने एक बड़े बर्तन का इस्तेमाल करना है। हम सिर्फ दो लोगों के लिए बना रहे हैं तो छोटे बर्तन में ले रहे हैं। आप जितना हो सके बड़े बर्तन लेने की कोशिश करें और मोटी तली का ले। राइस डाल दिया है, इसके ऊपर से वही फिर सब सेम करना है, धनिया, अदरक और पुदीना अच्छे से चारों ओर मिला करके डालें। इसके ऊपर से डाल देंगे ब्राउन अनियन। हमने इसमें ब्राउन अनियन का ज़्यादा इस्तेमाल किया है, जिससे अच्छा टेस्ट आता है इसमें। केसर का दूध ऊपर से अच्छे से डालना है क्योंकि हमारी ये फाइनल लेयर है तो हमारे पास जितना भी होगा वो डाल देंगे। हमने तीन से चार चम्मच तो पहले डाल चुके हैं, तीन से चार चम्मच अभी डाल रहे हैं। अब हम इसके ऊपर से डालेंगे कुछ मसाले। बिरयानी मसाला एक से डेढ़ चम्मच डाल दें ऊपर से, अच्छा टेस्ट आएगा। साथ ही इसमें एक चम्मच गरम मसाला भी डाल दें ऊपर से, ये दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा रहेगा। हमने आठ से दस काजू ऊपर से डाला है, हो सके तो आप काजू को फ्राई करके डालें, ऐसे भी डाल सकते हैं। हरा धनिया और मिंट को डाल करके आटे के पैकिंग से हमने इसको पैक किया है। आप चाहे तो सिल्वर फॉइल से भी पैक कर सकते हैं। हमारा जो ढक्कन है कब है तो हमने फुल राइस डाला है। अगर आपका कवर फ्लैट है तो बिल्कुल थोड़ा कम रखें क्योंकि अभी फूलेगा। इसको अच्छे से पैकिंग करना है, किधर से भी एयर लीकेज नहीं होना है। अब हम एक मोटी तली का तवा या फ्राई पैन ले लेंगे और फुल फ्लेम पे इसको गर्म कर लेंगे। और वो गर्म पैन के ऊपर हमने लो फ्लेम पे 20 मिनट तक ये बिरयानी के कढ़ाई को रखना है, तब तक पक जाएंगे। देखिए दोस्तों, इसको पकने का सबसे अच्छा पहचान ये है कि इसके साइड से कहीं ना कहीं से एयर लीकेज होगा बहुत फोर्स से, वही एक पहचान है। जो भी आटे का पैकिंग है उसको आराम से निकाल करके साइड कर दें। हमारी बिरयानी बिल्कुल बन करके तैयार है।
इसको सर्व करने के लिए एक साइड से देखिए, किसी कड़छी की मदद से निकालें, राइस बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। देखिए कितने खिले खिले राइस बने हैं। अब दोस्तों एक किसी वेजल में सर्व कर लें। हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अपनी राय कमेंट में ज़रूर लिखें। हम मिलते हैं अगले।